पाणातिपाता वेरमणि सिक्खापदं समादियामि।
सनातन शब्द का असली अर्थ। एक बहुत पुरानी किताब है, दुनिया की सबसे पुरानी किताब जो चीन में छपी सबसे पहले, जब चीन में कागज़ बना और चीन के अंदर छपाई आरंभ हुई। दुनिया में सबसे पहले छपाई और कागज़ चीन में बने हैं। तो सबसे पहले छपने वाली जो किताब थी, उस किताब के अंदर ये शब्द था सनंतनो, जिसको भारत के अंदर बाद में बदलकर सनातन किया गया। सनंतनो शब्द भारत का शब्द है, पुरानी भाषा जिसको आज पाली बोलते हैं उसका शब्द है। वो जो किताब छपी थी उसका नाम था धम्मपद। पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली, सबसे ज़्यादा छपने वाली ओरिजिनल किताब बाई बुद्ध, यानी कि बुद्ध के द्वारा जो बातें कही गई उन बातों में से जो प्रमुख बातें थीं उनको छांट छांट कर बुद्ध के जाने के बाद भिक्खुओं ने, 500 भिक्खुओं ने जो एक अलग से गांठ बनाई, ग्रंथ बनाया, लिखा, क्योंकि बुद्ध के बाद तक के समय में कागज नहीं था, लिपि नहीं थी, अक्षर नहीं थे, पर वो कंठस्थ बातें याद की गईं जिसको धम्मपद के नाम से याद किया गया कि ये धम्मपद की गाथाएं हैं। गाथाएं मतलब जो गाकर कथाएं कही जाती थीं, वो गाथाएं उसके अंदर आती हैं। बाद में जब कागज का आविष्कार हुआ तो चीन में सबसे पहले वो किताब छपी, क्योंकि भारत से जो बुद्ध का धम्म और जो धम्मपद की गाथाएं और पूरा का पूरा त्रिपिटक, त्रिपिटक का मतलब तीन पेटियां, Suttpitaka और विनय पीटक, तो Suttpitaka, विनय पीटक और बाद में इसी में से एक हिस्सा बना अभिधम्म पीटक। ये तीन जो पेटियां थीं यानी ग्रंथ थे, इनको त्रिपिटक बोला करते थे। इसके एक ग्रंथ के हिस्से में धम्मपद भी आता था। उस धम्मपद की पांचवी जो गाथा है, उस गाथा के अंदर ये लिखा हुआ है कि वैर से वैर शांत नहीं होता, यानी दुश्मनी से दुश्मनी कभी भी खत्म नहीं होती। वैर से अवैर शांत होता है, यानी दोस्ती से दुश्मनी हमेशा खत्म होती है। अगर दो लोगों में दुश्मनी है और उनमें हमेशा दुश्मनी चलती रहेगी और वो दुश्मनी करते रहेंगे तो जीवन में दुश्मनी समाप्त नहीं होगी। पर उनमें से एक व्यक्ति अगर दुश्मनी की जगह प्यार की बात करेगा तो दूसरा व्यक्ति भी प्यार की बात करेगा, तो उनमें वैर खत्म हो जाएगा। इसको कहा गया है ऐस धम्मो सनंतनो।
यानी ये जो प्राकृतिक नियम है, धम्म बोलते हैं प्राकृतिक नियम को, जो बाद में मैन मेड नियम बदे और मैन मेड यानी मनुष्य द्वारा बनाए गए नियम जो बदले गए उनको धर्म कहा गया, जो बाद में भाषा बदली। तो ऐस धम्मो सनंतनो, यानी कि ये प्राकृतिक धम्म इसको सनंतनो बोलते हैं, बाद में इसको सनातन करके बदला गया। दरअसल सनंतनों का अर्थ जो आता है वो इसके मूल शब्द सनंतन से आता है। सनंतन का अर्थ है स और अनंत, यानी कि स माने होता है खुद और निज। जैसे स सार, स सार को बाद में संसार बोला गया, स सार का मतलब होता है खुद का सार। तो जो स अनंतनो है, इसका मतलब निज से लेके और अनंत तक, मुझ से लेके और अनंत बाहर तक, लोक से लेके और परलोक तक। लोक माने शरीर होता है पाली भाषा में, और परलोक माने होता है शरीर से परे, यानी कि पूरे यूनिवर्स तक, कहीं तक भी। तो ये जो नियम था कि दुश्मनी से दुश्मनी शांत नहीं होती, दोस्ती से दुश्मनी शांत होती है, ये नियम एक व्यक्ति से लेके, एक जानवर से लेके, प्राकृतिक एक चीज से लेके और दुनिया में हर एक जीव, हर एक जंतु के लिए, हर एक मनुष्य के लिए ये लागू होता है और ये अजर अमर नियम है। इसलिए बाद में इस नियम को देखकर ऐसा करके संस्कृत करके इसका अर्थ बताया गया कि जो सदा से है, जो शाश्वत है। शाश्वत शब्द हमारा नहीं है, यानी भारत का नहीं है, क्योंकि उसमें शय आता है। शय का कोई भी शब्द या षटकोण वाले शय का कोई भी शब्द भारत का शब्द नहीं है। शाश्वत का कोई अर्थ पाली के अंदर नहीं है और सनातन का भी पाली और पुरानी भाषा में कोई अर्थ नहीं है, ये बदला हुआ है। पर सनातनों का और सनातन का जो अर्थ बदला गया है वो धम्मपद के श्लोक यानी सूत्र नंबर पाँच से आता है। आप चाहें तो गूगल पर ट्राई कर सकते हैं, गूगल पर देख सकते हैं धम्मपद सूत्र नंबर पाँच, जिसमें साफ लिखा हुआ है वैर से वैर शांत नहीं होता, यानी आग में आग डालते रहेंगे तो आग और भड़केगी, आग में अगर पानी डालेंगे, वैर में अगर अवैर डालेंगे तो फिर आग शांत हो जाएगी। ये सनातनो नियम है, ये सनातन नियम है, ये नियम अजर अमर नियम है। इसलिए इसको वहाँ से अजर अमर और सनातन के नाम से बदलकर बोला जाता है। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।